दोस्तो नमस्कार हमारे APA Palm Analysis चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम भाग्ये रेखा के बारे में चर्चा करेंगे तो सबसे पहले बात करेंगे हाथ की अलग-अलग स्थानों से शुरू होने वाला भाग्ये रेखा के बारे में फिर इसके बाद भाग्ये रेखा पर बनने वाले कुछ अच्छे बुरे संकेतों पर चर्चा करेंगे तो चर्चा आरम करने से पहले मेरा आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है अगर मेरे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किये है तो प्लीज सस्क्राइब करें ताकि अकले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके तो अब चलिए चर्चा को सुरू करते हैं दोस्तो हाथ की इस वाले रेखा को भाग्य रेखा कहा जाता है ये रेखा हाथ के कहीं से भी सुरू हो सकता है लेकिन इसका अंत जो है वो मद्धमा उंगली के नीचे ये जाकर खतम होती है मद्धमा उंगली के नीचे इस वाले एरिया को सनी परवत कहा जाता है तो इसलिए भाग्य रेखा को सनी रेखा भी कहा जाता है और इसे धन रेखा भी कहा जाता है अगर किसी के हाथ में भाग्य रेखा, मनी बंद से शुरू होकर कलाई पर बनी जो मनी बंद के रेखा होती है, यहां से शुरू होकर सनी परवत तक जाए तो ऐसे वेक्ति की भाग्य उदय पैत्रिक संपत्ति द्वारा होता है, जैसे पिता का कोई कारोबार या बिजनिस को समालना, या हो सकता है ऐसे वेक्ति की परिवार में कोई ऐसा बिजनिस हो जो पीडी दर पीडी, जैसे पहले दादा जी ने किया, फिर पिता जी, फिर उस तो ये समाल रहे हैं इस्ट प्रगर के कोई ना कोई कारे से यानी पेटरिक सफलता से ऐसे लोगों की भग्य उदय होता है इसके बाद अगर किसी विक्ति के हाँथ में भग्य रिखए चंद्र परवत से सुरू होकर सणि परवत तक पहुचे तो ऐसे लोगों की भाग्य उदय साधी के बाद होता है हो सकता है पत्नी के तरब से कोई सपोर्ट हो बिजनिस में या पत्नी जॉब करने वाला हो या अगर इस तरह के कोई भी कुछ भी ना रहे लेकिन फिर भी ऐसे लोगों की जो किस्मत है वो साधी के बाद ही बनता है, साधी के बाद चमकता है, इसके बाद अगर किसी विक्ति के हाथ में भाग्य रेखा जीवन रेखा से अंदर से शुरू होकर चले, जीवन रेखा के अंदर के इस वाले एरिया को सुक्रपरवत कहा जाता है, तो अगर किसी के हाथ में भाग्य र कोई बिजनिस में सहयोग मिला हो या या ऐसे लोगों की जो है वो साधी उचे खंदान में मतलब धनी परिवार में हुगा हुगा ससुर का जायदात संपत्ति काफी सरा है और उसको मैनेज करना उसको समहलना इस प्रकार के कोई भी सहयोग हो सकता है इसके बाद अगर किसी के हाथ में भाग्ये रेखा जीवन रेखा से सुरू होता है जीवन रेखा से सुरू होकर अगर भाग्ये रेखा चले तो ऐसे विक्ति खुद के महनत से सफलता प्राप्त करते हैं जीवन के कुछ समय बिटने के बाद ऐसे विक्ति अचानक कोई मौका इनहीं मिलता है या इनका महनत इसका रंग लाता है जिससे इनको सफलता मिलती है इसके बाद अगर किसी के हाथ में भाग्य रेखा हतेली के बीच में से सुरू होकर आगे बढ़े तो ऐसे लोगों की भाग्य उदय जो है वो अपने महनत के बलबुते होता है शुरू-शुरू में ऐसे लोगों की काफी संगर्ष भरा जीवन रहता है लेकिन धीरे-धीरे कुछ समय बितने के बाद ऐसे लोगों की सफलता हाथ लगती है इसके बाद अगर किसी के हाथ में भाग्य रेखा मस्तिश्क रेखा से सुरू होकर आगे चले तो ऐसे बेक्ती अ ऐसा कोई मार्क खोज लेते हैं जिससे इनका भाग्य उदय होता है अगर किसी बेक्ती के हाथ में भाग्य रेखा सनी परवत पर जाके दो भागों में बट जाए तो ऐसे लोगों की जो भाग्य है जो सफलता है वो दुगनी हो जाती है इस प्रकार के सईयोग को बहुत माना जाता है अगर इसके साथ और एक साखा निकले तो यह विक्ती की राज योग के तरह फल देता है यानि राजा के तरह ऐसे विक्ती को सफलता प्रसिधी सम्मान धन हर कुछ इनको प्राप्त होती है क्योंकि ऐसे लोगों की जो भाग्य रेखा है वो गुरु परवत सनी परवत और सूरिय परवत ये तीनों परवतों का गुन रिसिप करता है तो ये एक विशेश प्रकर का राज योग जैसे इस्तिती बनता है अगर किसी के हाथ में भाग्य रेखा पर कोई छोड़ी छोड़ी रेखा इस तरह के आकर जुड़े भाग्य रेखा में तो ये इसके बाद अगर भाग्य रेखा को कोई छोटी-छोटी रेखाए आके काटे या इस तरह के रेखाए वाग्य रेखा को काटे तो ये जिस आयू में भाग्य रेखा को काटती है उस आयू में वेक्ति को थोड़े पड़ेशानी जहलना पड़ता है जैसे अगर किसी वेक्ति के हाथ में भाग्य रेखा किसी रेखा दुआरा काटने के बाद इस प्रकर के शिफ्ट होकर चले तो उस आयू में जहां पर ये भाग्य रिखा को काटती है उस आयू में विक्ति को जौब बदलना पर जाता है या बिजनिस को चेंज करना पर जाता है इस तरह के इस्तिती बनता है थोड़े परेशानी वाला इस्तिती उस आयू में बनती है जहां पर ये भाग्य रिखा को क तो यह दर्साता है कि ऐसे विक्ति की कोई गलत नेलने लेने के वज़े से सफलता में रुकाबटे आ गई है अगर इस प्रकर के स्तिती बनता है किसी के हाथ में तो यह जो समय है मस्तिश्क रेखा के बाद का जो समय है यानि 35 बर्ष के बाद का जो समय है 35 बर्ष के बाद ऐसे लोगों की स्ट्रागल थोड़ा बढ़ जाता है लेकिन ऐसा विक्ति कोशिश करते रहे तो इनको सफलता जरूर रुक्तात्त होगी दोस्तो भाग्य रेखा चाहे जैसा भी हो लेकिन आपका अगर ये हाथ की परवत्य का इस्तिती अच्छा है और हाथ के बागी इस्तिती अच्छा है तो आपका भाग्य रेखा चाहे थोड़ा कम भी के उना रहे या कहीं पर टूटी फूटी रहे इससे घबराना का कोई बात नहीं है आपको सफलता मिलेगी हाँ लेकिन एक अच्छी भाग्य रेखा का होना इसे सबसे अच्छा माना जाता है क्योंकि अगर भाग्य रेखा दूसित हो तो जिस आयू में ये दूसित होता है उस आयू में वेक्ति को थोड़ी आधिक महिनत करना परता है सफलता मिलने में थोरे बाधाय परेशानी का सामना करना पड़ता है तो इसलिए अगर किसी वेक्ति के हाथ में अगर भागे रेखना ही ना हो तो किया ऐसे वेक्ति सफल नहीं होते है जरूर होते है क्योंकि परवतों का इस्तिति अगर अच्छा होता है तो ऐसे लोगों का अगर भाग्य रेखा हाथ में नहीं भी हूँ, अपने महनत के बलबुते पर अपने पुरुषात से ऐसे लोग अपना भाग्य को निर्मान करते हैं तो दोस्तो यह चोटी सी वीडियो थी मेरा भाग्य रेखा के बाड़े में दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें अगर मेरे चैनल में नए है तो इस चैनल को भी सस्क्राइब करें शाथ में नोटिफिकेशन बेल आल पर क्लिक करें ताकि अगले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुश सकें तो इस वीडियो में बस इतने ही धन्यवाद